यह बहुत अच्छा तो फिरम है सबसे पहले हमें अलोवेरा जेल चाहिए बाते हम बीच में करते रहेंगे साथ साथ मैं आपको इंग्रीडियंट्स बताते चले हैं दिखने के बाफिक अगर आपको समझ नहीं आये तो तो चमच अलोवेरा जेल के ले रहे हो मार्केट से कोई इच्छे प्याइड के अलोवेरा जेल ले लीजिए अगर आपके पास नहीं है तो जो मैं आपको दिखा रही हो यह इस्तमाल करें तो आप फ्रेश ले ले रोज़ वाटर आपको चाहिए दो टीश्पूनी आपको गुलाब का रुच चाहिए यह मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा पंसार से मिल जाएगा और आपको घर पे बनाने का प्रिक्ता भी हम बताते हैं इच्छी वीडियो में हमारे चैनल पे जाके शोम और पे क्लिक करिए यह तब झाल के तमाम वीडियो आपको चाहिए के ज़िए आपको जाएगा आपके असारे यह दोनों चीजो को मिक्स करेंगे जब तक मैं इसको मिक्स करती हूं आप लोग को बताती चेलों कि इसको ऑईली स्किन वालेगे अप्लाई कर सकते हैं कि ज्यादा मसला भीचारे ऐली स्किन वालों का ही होता है और ऐली स्किन वाले से बेखिकर होके अप्लाइटर उनकी स्किन को पूल भी टेंशन नहीं बनेगे अब जर्टून का तेल हम इसमें शामिल करेंगे यह ओली स्किन के लिए जबर्दस्ट चीज है आप देज़ करो कि इसको स्कमाल के रहे इसको बताना भी तोई मुश्किल इसमें कुछ शौकिक साइंस नहीं है तुमाल जीसे आपको घर पे मिल जाएंगी कोई एक को सम्टैम्बर पे नहीं होती तो आपको माइकेट से यसानी के साथ दे सकते हैं चीज हो कि आजी आदे टी स्पून के परापर में इसमें जातून का तेरी मिक्स किया है तो इसको दोरा से मिक्स करने के बाद नेक्स्ट हम इसमें मिलाएंगे ग्लेस्ट्रिम के आपको मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी एक टी स्पून आपने इसमें ग्लेस्ट्रिम का मिला चीक होगे जी हम बात के कह रहे थे कि इसको हर तरक इसके इनवाली इस्तमाल कर सकते हैं इसी कुई टैंशनी तो इसमें सबसे जादा सब प्रड़स बात गिया है कि इसके आर्ट से तस्टिंग के इसमाल से आप अपने चेरे की रौनक देखिएगा अब इसमें में पेट्रॉलियम जैली शामिल करने वाली है आप वो किसी भी जनल मार्ट से मिल जाएगी सुपर स्टोर से मिल जाएगी यह जहां से आप अपने क्रीन लोशिन मदरा लेते हैं वहां से मिल जाएगी क्रीब आदा टी स्पून जो है वो इसमें में पेट्रॉलिय जैने भी लाऊंगे, या वैसली, छीप हो गया, अब तमाम चीज़ों का हमने mix करना है, step by step mix करेंगे, तो थोड़ी मेनद करना पड़ेगी, इसको अच्छी तरह से यग जान करने के लिए, आपको तीन से साड़े तीन मिनट लग जाएंगे, मैं तो कि बहुत देज़ अकल इसकी लूप क्या आएगी, जीप होंगे, जो तक मैं मैं इसको mix करती हूँ, आप मैं आपने friends से request करती चलो, कि जो ने दोस्त हैं, हों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहें, ताकि आप नही वीडियो को देख सकें, और जब आप चैनल को सब्सक्राइब करें, तो बे create कर लिया है, और हमारे सब्सक्राइबर भी इदर से वहाँ जा रहे हैं, शेक्ट हो रहे हैं, तो आज की वीडियो के description में जा कि आप हमारे दूसरे चैनल का लिंक देख सकते हैं, उस पे लिंक करिए हैं, और हमारे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजें, कि उस पे भ हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे, फाइनली इसमें मैं आइड करूंगी विटामिन E का एक कैप्सुल, कि वियान के नाम से 600 mg, आपको मेडिकल स्टोर से एक वियान कैप्सुल मिल जाएंगे, विटामिन E के कैप्सुल होता है, एक कैप्सुल आपने इसको लेता है, अब ह हम आजाते हैं, इसको स्टोर के ने वाली साइट पे, तो इसको आप असानिक साथ आठ से 10 तिंट विच के अंदर स्टोर कर सकते हैं, आप मौसम ठड़ा है, विच के बाहिर पे स्टोर हो जाएगा, आप इस एक शेयर के लिए लिए, किसी डपी में डालके इसको आप स्टो जाते हैं, माधन बाले बीखिशन सम्की आउलल में बाूरZA है, जेकट भी टरी करूंगी ये कम है, क्योंकि जब आप इसको अप्लाइ करेंगे तब आप इसको धार पैंगए, आप का ट्लो शिरम बनके बिल्कुल रडी हो गया है, अब इसको एक अपिल्हनाहीक काल सकते ह और 10 मिनिट के लिए छोड़ दीजी, 10 मिनिट के बाद आपने चेरे को थेटे पानी से दूईए और थोड़ा सा क्लोसिरम आपने चेरे पर इस तरह से लगाईए और आप इसे को लाई देने, सर्कुलर मोशिन में इसको मसाज के रिए, लेकि मसाज आपका एक मिनिट तक होना आपने चेरे के लिए और सबसे बेस्ट बात इसकी बता देते हैं कि इससे आपकी चेरे पर कोई भी चिप चिप चिपाहट नहीं होगी, यह इसमें डिफेंट ग्लोसिरम हम आपने आपके साथ शेयर किया है, और आप लोग इसको बहुत जादा पस्तान करेंगे जब आप आपको दे दिया है, और अब हमारा बाकी बचा है आज का लेस्न, आज के लेस्न में आपको एक आना चाहेंगे, बट लेस्न की तरफ जाने से पहले एक जुरूरी बात बताते हैं कि बहुत सारे फ्रेंड्स ने रिक्वेस्ट गिया है कि मैं हम आपके दूसरे चैनल का हमें लिंक नहीं मिल रहा, तो उन्हें सबस्क्राइब करने में प्रॉब्लम आ रहे है, उसका तरीका यह है कि जैसे मेरी ये वीडियो खतम होगी, आपने इसको बंद करने के जल्दी नहीं करने वीडियो के खतम होते ही, लास्ट पे तीन लिंक आएंगे, एक सबाजी लाइबर पर आपके पास यह है कि यह वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन आ रहे है, उसके उपर आपको जो आव सबाजी लाइबरी का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के खतम हमारे दूसरे चैनल पर पहुंच जाएंगे, चैनल को सबस्क्राइब कर लेंगे, और जो नए दोस्त मे इस चैनल को भी सबस्क्राइब करें, आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया, तो इसे सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, ताके हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया, तो इसे सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को क्यों कर दो, झाला आता हमी को गजा जाईब कर लीजिए क्या तक हमारा चैनल सके माकशन, यानकाम, तो इसे सबस्क्राइब कर आर राके कर दो ост़ाघगिकेशके